नमस्कार जहिन दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटिब चैनल इंपोर्टेंट M.C.Q. संदीब में डेलेट थर्ड सेमस्टर मैत की तैयारे के क्रम में आज हम फिर से आपके सामने मॉडल पेपर 27 गडित का लेकर हाजिर हुए हैं इससे पहले हमने 26 मॉडल पेपर गडित के अपलोड कर दी हैं अगर आपने वह नहीं देखे तो उनको जरूर देख लिए इसी चैनल के प्लेइलिस्ट में उपलब्ध हैं आप आराम से उस वीडियो को बहुत अच्छे से देखिए एक एक कोश्चन समझे ताक कि आपका कोई भी कोश्चन परिक्षा में गलत न हो जाए तो यहाँ पर चले शुरू करते हैं आज का वीडियो यहाँ पर जो पहला कोश्चन आपके सामने दे रखा है कि पार की लंबाई और चौडाई में पांच अनपाद तीन का अनपाद है यदि लंबाई 95 मेटर है तो चौडाई ग्याद करो ध्यान से देखो लंबाई और चौडाई लंबाई और चौडाई में अनपाद कितने का दे रखा है पांच अनपाद तीन का अब यह जो लंबाई आपको दे रखी है 95 दे रखी है और तीन यह पूछ रहे हैं कि यह कित हो गी अब पांच को सीधा समान पात को क्योश्चन पना सकते हैं पांच अनुपात 3 लंभाई अनुपात 5 पहले है तो पर भी लंबाई पहले होगी और चोड़ाई पता नहीं तो इसको X माल लेते हैं मध्य पदों का गुड़न फल बराबर बाहे पदों का गुड़न फल 5X इक्वल टू 95 इंटू 3 X की वेल्यू निकालने के लिए 5 को उस तरह भेजना पड़ेगा 95 गुड़े 3 बटे 5 5 से इसको काटा या 19 पच्चे 95 और 19 तिया 57 X की वेल्यू आ गई आप चाहे डिरेक्ट समझ लो और चाहे तो आपके कोर्स के हिसाब से समान पात को कोश्चन बना कर इसको समझ लो अगला कोश्चन यहाँ पर है A की पावर 4 इंटू A की पावर 0 अगर कभी भी A की पावर 0 होगी तो उसका आंसर हमेशा 1 आएगा ठीक है A की पावर 4 इंटू 1 किसी भी नंबर की पावर 0 आजाए तो वो 1 होगा A की पावर 4 यहाँ ऐसे ही रखा है multiply इंटू 1 तो A की पावर 4 में जब 1 का multiply करेंगे तो answer आपका A की पावर 4 ही आजाएगा next question यहाँ पर क्या है वो देख लीजे 1 upon 2 की पावर minus 2 इंटू 2 की पावर 2 मैंने आपको क्या बताया कि अगर पावर minus में है तो इसको plus में कर लो ठीक है तो इसको plus में करेंगे तो bracket के अंदर की चीजे उलट जाएंगी यानि 1 बटे 2 है तो यह हो जाएगी 2 बटे 1 बटे में 1 है उसकी कोई value नहीं है तो यह minus 2 हो जाएगा 2 multiply 2 की पावर 2 2 की पावर 2 होता है 4 2 की पावर 2 होता है 4 4 416 option number D का answer सही हो जाएगा next question यहाँ पर है रिक्त समुच्चे को प्रदरशित किया जाता है कैसे किया जाता है रिक्त समुच्चे मैंने आपको बताये थे समुच्चे कितने प्रकार के होते हैं आप नीचे comment बताये कि समुच्चे कितने प्रकार के होते हैं यह आप नीचे comment बताये और अगर आपको पता है तो उनके नाम भी लिखिए क्योंकि सब कुछ आपको पता होना चाहिए तभी आप 25 में 25 नंबर ला सकते हैं रिक्त समुच्चे के लावा और कौन-कौन से समुच्चे होते हैं नीचे comment पताईए इसको प्रदर्शित कैसे करते हैं ? देखो इस तरह इसको प्रदर्शित नहीं किया जा सकता क्योंकि इसके अंदर कोई न कोई नंबर है तो यह तो गलत है एक दो तीन ये भी गलत है रिक्त समुच्चे का मतलब रिक्त एक दो तीन एंड इन्फाइनाइट तक जा रहा ये भी गलत है रिक्त समुच्चे को आप इस तरह प्रदर्शित कर सकते हैं रिक्त समुच्चे को दो तरीके से प्रदर्शित किया जा सकता है पहला तो है आप 5 बना दो, यह हो गया रिक्त समुच्चे, या फिर आप मंजला ब्रैकेट बना कर छोड़ दो उसके अंदर कुछ भी मत रखो, उसको रिक्त रखो, तो वो हो जाएगा रिक्त समुच्चे, दो तरीके से रिक्त समुच्चे को प्रदर्शित किया जा सकता है, केंदरी प्रवत्ती की माप नहीं है, माद्य मद्य का बारम बारता बहुलग, यह केंदरी प्रवत्ती की माप है, लेकिन जो बारम बारता है, यह केंदरी प्रवत्ती की माप नहीं है, हाला कि हम लोग इसको प्रशन में यूज़ करते हैं, लेकिन यह माप नहीं है, अगला योगफल बटे पदों की संख्या तो यहां पर पद कौन कौन सा है 41 42 43 48 35 34 42 37 46 तो आपको क्या करना होगा इन सभी का योगफल निकालना होगा समानतर माध्य बराबर पदों का योगफल इन सभी का योगफल करेंगे तब आपका आएगा 388 और पदो की संख्या कितनी है दस चात्र हैं तो दस से डिवाइड कर देंगे आपका आंसर आजाएगा 38.8 किलोग्राम चुकि ये सारे भार किलोग्राम में दे रखें तो जो इसका समानतर मात देएगा वो भी किलोग्राम में आएगा तो ये कोश्चन आपको समझ में आगिया होगा और अल्लेडी आप सोबको पता है अगला देखो कोश्चन थोड़े से लेवल अप करके कोश्चन यहाँ पर डाले गए हैं ए बराबर एक्स एक्स अंग्रेजी वर्ड माला में स्वर है ठिक कितने होगे पांच होते हैं अब यहाँ पर पूछ रहा हैं इसके उप समझे की संख्या बताओ यानि अगर किसी समझे में पांच हैं यह पांच है यानि इतके सदस्यों या फिर अव्यों की संख्या कितनी है पांच है तो इनके उपसमुच्चे की संख्या कैसे निकालते हैं उपसमुच्चे की संख्या कैसे निकालते हैं 2 की पावर M करके M क्या होता ये इनके नंबर्स होते हैं कितने नंबर 1, 2, 3, 4, 5 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 2 की पावर 5 और यह टू की पावर पांच कितना होता है 32 होता है तो यहाँ पर ए बराबर एक्स एक्स अंग्रेजी वर्ड माला में स्वर है तो इनके उप समुच्चे की संग्या कितनी होगी 32 होगी क्लियर हो गई बात इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए नेक्स्ट कोश्चिन देख पंदरा है तो इसको दो तीन चेंग पंदरा तीन पैंटालिस वर्ग मीटर चेतरफल है तो वर्ग मीटर में ही आएगा यह चीज़ आपको पता होगी प्लियर हो गई बात इसमें कोई डाउट तो नहीं है चलो नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं कोश्चन नमबर नो दो बटे तीन के फॉर्म में लिख सकते हैं बेलकुल लिख सकते हैं चार बटे नो को हम लोग दो बटे तीन की पावर दो लिख सकते हैं क्योंकि दो दुना चार हो जाएगा और तीन नो हो जाएगा यानि दो का स्कॉयर चार और तीन का स्कॉयर नो तो इस तरह हम इसको दो ब बटे तीन की पावर माइनस चार ठीक है अब आपको एक चीज़ तो मालूम होगी अगर बेस वैल्यू समान है सभी की तो इनकी पावर क्या होती है वो आपस में जुड़ जाती है ठीक है अगर बीच में गुड़ा लगा हुआ अगर यहां पर यह डिवाइड लगा हो तो पा पावर के उपर पावर लग जाती है दो बटे तीन की पावर माइनस चार अब यहां पर देखो क्या होगा दो बटे तीन यह दो plus 4 और ये minus में है तो ये minus तो 4, 4 कट जाएंगे क्योंकि ये plus ये minus है बचेगा 2 तो 2 वटे 3 की powर 2, ये कितना हम जागा 2 का square करो 4 और 3 का square करोगे 9 आजाएगा 4 वटे 9 याँपर इसका answer आ गया बड़ी आसानी से सब कुछ होगा बस केवल आप level by level काम करते जो आपके सारे answers आते जाएंगे next question है याप पर किस धन का 10% वार्सिक ब्याज की दर से एक वर्स का साधारण ब्याज 1000 होगा तो यहाँ पर सीधा आपको वही formula लगा देना है simple interest याणि साधारण ब्याज बराबर PRT upon 100 ठीक है तो अब यहाँ पर आपको जो values दे रखी है वो values के दे रखी है जो SI है वो आपको 1000 दे रखा है P यानि मोलधर आपको निकालना है rate आपका 10% दे रखा है समय एक वर्स दे रखा है बटे 100 कर दो ठीक है अब 10 दहम 100 अब यह जो 10 है यह divide में है बराबर के उस तरफ जाएगा तो multiply में हो जाएगा तो P की value आ जाएगी 1000 into 10 P की value आपके आगई 10,000 रुपीज यानि कुल मिला कर हम यह कह सकते है P यानि मोलधर आपका इस सवाल में 10,000 रुपे है कि लिखा है किस धन का 10% वार्षी ब्याज की दर से एक वर्ष का सद्रण ब्याज एक 1000 होगा तो वो जो amount है वो है 10,000 Next question पर आते हैं question number 11 यहाँ पर एक व्रत दे रखा है और बोलने ADB की value बताओ यानि इसकी code की map आपको बतानी है तो आप यहाँ देख सकते हैं यह A, B यह एक चाप है और इसी चाप पर यह वाला code बना है और इसी चाप पर यह वाला code बना है तो मैंने आपको व्रत वाले वीडियो में बतायाता है कि जब किसी चाप पर दो code बनते हैं और उनका series परिदी को touch करता है तो वो दोनों कोड़ आपस में बराबर होते हैं अगर ये 27 है तो ये भी आपका क्या हो जाएगा 27 डिगरी हो जाएगा सारे concept समझ के चलिए क्योंकि कोई भी concept आपकी परिक्षा में पूछा जा सकता है इतने मैंने आपको model paper करा दिये अगर आपने सारे model paper देख लिए न तो निश्चित है आप गांट बांद के रख लो 25 में 25 नंबर लाने से कोई नहीं रोख सकता मैं पिछले 3 साल से वीडियो बना रहा हूँ और mostly लोगों को 25 में 25 नंबर दिलाता हूँ अगर वो पूरे ध्यान से पूरे मनोयोग से वीडियो देखें और समझ जाएं क्योंकि इनी वीडियो की जो questions है इनी question में से कोई न कोई question उठा कर आपकी परिक्षा में आ जाता है क्योंकि mostly question तो मैं PNP की book से ही कराता हूँ तो यह सारे question आपकी परिक्षा में आने की संभावना रखते हैं इसलिए सारे question ध्यान से देखते रहे हैं अगला question यहाँ पर है एक मैदान की लंबाई 30 मीटर और चौड़ाई 10 मीटर है यद मैदान पर 40 मिली मीटर वर्षा हो तो मैदान पर कुल कितने लीटर पानी गिरा अब यहाँ पर बहुत लोग confused जाएंगे भाई पूछ रहे हो लीटर में और यहाँ पर एकाईयां दे रहे हो मीटर मीटर मिली मीटर तो यहाँ पर आपको मैंने पिछले दो तीन वीडियो में समझाया हुआ है मीटर और लीटर का रिलेशन होता है मीटर लीटर का रिलेशन होता है कौन साल रिलेशन होता है देखो यह जो होता है यह मीटर यह घं मीटर होता है अगर हम बात करें एक घन मीटर की एक घन मीटर में एक हजार लीटर पानी मतलब एक घन मीटर बराबर एक हजार लीटर के होता है ठीक है इसलिए question में आप लीटर में answer पूछा जा रहा है और सारी इकाईया आपको मीटर मिली मीटर में दे रखी है अब यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या निकालना होगा सबसे पहले हमें निकालना होगा आयतन यानि उस मैदान पर जब पानी गिरा तो वो जो पानी भरा हुआ है उसको लेकर उस मैदान का आयतन क्या बन रहा है अब अगर किसी मैदान को हम देखे तो उसमें लंबाई होगी और चोडाई होगी clear अब लेकिन अगर उसमें पानी भर जाएगा तो पानी की कुछ उचाई बनेगी जाके तो यह जो 40 मिली मीटर है यह एक तरीके से मैदान की उचाई मानी जाएगी क्योंकि पानी भर चुका है तो जो पानी की उचाई है वो एक तरीके से मैदान का आयतन तो ये लंबाई हो गई ये चोड़ाई हो गई और ये उचाई हो गई ध्यान से इसको समझना आयतन का फॉर्मूला क्या होता है आप सभी को अच्छे से मालूम है लंबाई उड़े चोड़ाई उड़े उचाई तो ये 30 मीटर लंबाई चोड़ाई 10 मीटर और आपकी जो कितने होंगे मीटर एक मिली मीटर में 1 बटे 1000 अब यहां पर तो 40 मिली मीटर की बात है तो 40 बटे 1000 हो जाएंगे तो यह जो अगर इसको भी मीटर में convert करना है, तो 40 वटे 1000, आपको करना पड़ेगा. क्लियर होगे बात, इस तरह है आपका क्या निकल के आ जाएगा? आईतन निकल के आ जाएगा. एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, तो कुल मिला कर चार 4, 4, 3, 12. आपका कि आपको मालूम है एक घन मीटर बराबर होता है एक हजार लीटर तो बारा घन मीटर बराबर कितना होगा एक हजार गुड़े बारा बारा हजार लीटर आखरी लाइन में आप लिखेंगे मैदान पर कुल बारा हजार लीटर पानी गिरा उमीद करता हूँ कि ये चीज आपक संपूर्ण प्रस्ट ग्याद करो तो कमरे का संपूर्ण प्रस्ट यानि घन का संपूर्ण प्रस्ट ग्याद करने की बात कह रहा है तो घन का संपूर्ण प्रस्ट क्या होता है देखो फार्मूले सब रटा मार लो रट लो घन का संपूर्ण प्रस्ट क्या होता है six a square six a square a आपका आठ दे रखा है तो आठ का square six into 64 कितना हो जाएगा छह चोग को 24 चर्चरंग 36 और दो 383 84 अब चुकि यह संपूर्ड प्रस्ट है a into a दो बार मल्टिप्लाई हुआ है मीटर into मीटर यह हो जाएगा वर्ग मीटर ठीक है 384 वर्ग मीटर इसका आंसर आ गया उम्मिद करता हूँ कि यह चीज़ आपको अच्छे से समझ अगला कोशन है कोशन नमबर 15 एक्स की पावर 4 माइनस 625 यहां पर देखो यह 625 किसी के स्क्वाइर है या क्यूब है जी यहां बिल्कुल यह 25 का स्क्वाइर है तो हम इसको लिख सकते हैं 25 का स्क्वाइर माइनस एक्स की पावर 4 है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं एक्स की पावर 2 की स्क्वाइर ठीक है इसको स्क्वाइर के फार्म में लिख लिए है यह फॉर्मुला बन गया A square minus B square का तो इसको formula A square minus B square का क्या formula होता है एक bracket में A plus B दूसरे bracket में A minus B तो एक bracket में A plus B और दूसरे bracket में A minus B अब यहाँ पर ध्यान से देखने वाली बात है अब इसको तो कुछ नहीं कर सकते के लिए यहाँ पर अभी हम कुछ कर सकते हैं X square plus 25 इसको X square माइनस यह जो 25 है इसको हम लोग 5 की पावर 2 लिख सकते हैं तो यहाँ पर A square minus B square ओला फिर से formula बनना है X square plus 25 एक bracket में यहाँ से हो जाएगा X plus 5 एक bracket में X minus 5 एक bracket में तो यह आपका final गुडन खंड हो चुके हैं clear हो गई बात अब आगे बढ़ते हैं अगला question है question number 16 समुच्चे A बराबर 7, 11, 13 के सभी उप समुच्चे लिखो तता गिनकर इनकी संख्या भी बताओ तो A बराबर यहाँ पर कितना दे रखा है A बराबर दे रखा है आपका 7, 11, 13 दे रखा है ठीक है अब इनके उप समुच्चे लिखने है तो सबसे पहले हम कैसे लिखेंगे सबसे पहला समुच्चे तो होगा आपका रिक्त समुच्चे यानि फाई तो इस तरह करके हम शुरुआत करते हैं पहला हो गया अब इन सभी रंबर को अकेले अकेले लिख दो साथ ग्यारा और तेरा ठीक कितने हो गए एक दो तीन चार हो गए आगे देखो इन दोनों का जोड़ा बनाओ साथ ग्यारा का जोड़ा बनाया और साथ तेरा का जोड़ा बनाया ठीक आगे देखो और क्या बन सकता है साथ ग्यारा का हो गया 11 13 का हुआ 7 13 को अब 11 13 का बना लो एक कॉमा लगाया और एक बनेगा इन सभी का 7 11 13 यानि हम यह कह सकते हैं उपसमुच्चे हम उस तरह लिखते हैं कि इसको हम कितनी तरीके से लिख सकते हैं अलग-अलग ठीक है तो 1 2 3 4 5 6 7 8 अब यह 8 उपसमुच्चे आपको दिख रहे हैं अब आपको यह पता करना है कि यह सही है या गलत यहाँ पर लिखा हुआ है गिनकर इनकी संख्या लिखो संख्या तो आपको पता चल जाएगी कि 8 उपसमुच्चे लेकिन यह हम पता कैसे करें कि यह जो हमने निकाला है यह सही निकाला है तो उपसमुच्चे वाला फॉर्मूला लगा दो 2 की पावर M 2 की पावर M, M क्या होता इसके अंदर के नंबर 1, 2, 3, 2 की पावर 3 और 2 की पावर 3 क्या होता है 8 तो यहाँ पर इसके उपसमुच्चे कुल मिलाकर 8 होने चाहिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 8 आपकी सामने लिखे हुए हैं गलत लिखके जबरदस्ती एड मत कर दीजेगा सही सही लिखेगा ठीक है उम्मिद करता हूँ उपसमुच्चे आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा अब बढ़ते हैं कोश्चन नंबर 17 की तरफ कोश्चन नंबर 17 क्या कह रहा है इनका गहतांकी ये रूप लिखना है लॉग 10 0.01 एक्वाल 2 माइनस 2 मैंने आपको बताया था कि जो base value होती है उसको बना देते है main value जो बराबर के उस side होता है उसको ले आते है power पर और जो आपका यहाँपर main value उसको बराबर के उस तरफ भेज देते हैं ये आपका आगया घातांकी रूप ये होगी आपका पहला दूसरा आप देखिए यहाँ पर भी वही करना पड़ेगा log 5125 बराबर 3 यह जो base value है इसको main value बना देते हैं बराबर के जो उस तरफ है उसको power में लगा देते हैं और यह जो main value है इसको बराबर के उस तरफ भेज देते हैं यह आपका घातांग की रूप लिग गया दो question है तो एक एक number के दोनों question यहाँ पर पूछे जाएंगे अब यहाँ पर हम बढ़ते हैं अगले question की तरफ यानि 18 18 question यह आपके सामने है a square plus 8 upon 3a plus 16 upon 9 इसके गुड़न खंड करने है और यहाँ पर जो आपके लिए question दे रखा है x square plus 10 x plus 25 के गुड़न खंड आपको करने है और इसके क्या गुड़न खंड आएंगे नीचे comment में बताइए देखो लास्ट तक वीडियो वही लोग देखते हैं जो वाकई में 25 में 25 नमबर लाना चाहते हैं और अपनी पढ़ाई के प्रतिस सीरियस हैं तो लास्ट तक वीडियो आप लोग जरूर देखा करिए यहाँ पर देखे इसको कैसे हम गुड़न खंड के रूप में लेख सकते हैं क्या यह भी कोई का स्कॉयर है 16 किसका स्कॉयर होता है 4 का 9 किसका होता है 3 का तो यानि हम इसको 4 बते 3 की पावर 2 के फार्म में लेख सकते हैं स्क्वायर चार बटे तीन की पावर टू और एट अपॉन थ्री ए लिखा हुआ है यानि हम लोग अगर फॉर्मूला लगाएं ए प्लस बी का होल स्क्वायर का तो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए ए बी क्या यह इससे मैच कर रहा है तो हम इसको किस फॉर्म में लिख सकते हैं ए प्लस फॉर अपॉन थ्री की पावर टू के फॉर्म में लिख सकते हैं क्या होता है ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर फ्लस टू ए बी अब इसको यह थे पावर टू में है तो इसको आप अलग अलग कर लो और यही आपके क्या हो जाएंगे गुड़न खंड हो जाएंगे इस तरह ये question आपका complete हुआ, आप इसमें सम्में बराबर लगा दीजेगा, तो impression जादा अच्छा पड़ेगा, और अप ये आपके लिए question दे रखा है, कि ये question क्या है, आपके सामने दे रखा है, x square plus 10x plus 25, इसके गुड़न खंड आपको करने हैं, और नीचे comment बताने हैं, उम सब्सक्राइब किये जाते हो, अच्छा नहीं लगता है, वीडियो को लाइक जरूर करो, मिलते हैं अगले वीडियो में, ऐसे ही valuable content के साथ, जै हिन, जै भारत